Hello friends, welcome to Desi Tadka with Amita. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ chana masala और छोला मसाला की recipe, जो कि बहुत ही कम मसालों में बन जाता है, लेकिन टेस्ट में बिल्कुल market के मसाले जैसा लगता है और rate में हमें बहुत reasonable पड़ता है market से। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास जो बेल आइकन आता है उसको प्रेस कर दीजिए, क्योंकि उसी को प्रेस करने से मेरे आपको मेरी रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मसाले देख लेते हैं। तो ये फोर टेबलस्पून साबुत धनिया है और ये थ्री टेबलस्पून काली मिर्च है, ये थ्री टेबलस्पून अनारदाना है, इजीली market में अवेलेबल होता है। वन टेबलस्पून जीरा है, ये वन टीस्पून shahi jeera है, ये भी market में इजीली अवेलेबल होता है। ये वन टीस्पून अमचूर पाउडर है और ये टू टेबलस्पून काला नमक है। इसके बाद ये दस से बारह साबुत लाल मिर्च हैं, ये पाँच बड़ी इलायची हैं और ये दस से बारह छोटी इलायची हैं। इतने मसाले में हमारा सौ ग्राम मसाला आराम से रेडी हो जाएगा। अब हम अमचूर और काले नमक को छोड़कर सारे मसाले इस पैन में डाल देंगे और इसको हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर सात से आठ मिनट के लिए भूनना है इन सारे मसालों को। तो ये देखिए, मैंने सारे मसाले डाल दिए, सिर्फ अमचूर और काला नमक मैंने छोड़ दिया है। और अब ये देखिए सात से आठ मिनट हो चुके हैं और इसमें से बहुत प्यारी स्मेल आ रही है, कलर भी इसका चेंज हो गया है, तो हमें पता चल जाता है कि मसाला हमारा भुन गया। तो अब इसको हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे। तो फ्रेंड्स, मसाला हमारा ठंडा हो चुका है। अब इसको हम एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको हम महीन पाउडर बना लेंगे। और इसमें सारा मसाला डाल के हम काला नमक और अमचूर पाउडर भी ऐड करेंगे। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे, महीन पाउडर बना लेंगे बिल्कुल। ये देखिए, हमने ग्राइंड कर लिया और इसका बिल्कुल महीन पाउडर बन गया है। तो ये रेडी है हमारा छोले मसाला और इसको हम एक एयर टाइट जार में भर देंगे तो बहुत दिन तक ही चल जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, रेडी है हमारा market जैसा बिल्कुल chana masala या छोला मसाला, जो कि बहुत कम मसालों में बन गया, कोई भी एक्स्ट्रा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो ये recipe मेरी आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा।